तो डियर एस्पिरेंट, सबसे पहले तो आप जरा यहाँ पे ध्यान दीजिए कि नेवी के लिए कंप्लीट बैच कोर्स शुरू हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं अनअकैडमी पे ये तीन मई से Lakshya Navy नाम का कंप्लीट बैच कोर्स शुरू हो चुका है, जिसमें मयंक सर हैं आपके, दीक्षा मैम है, खेताराम सर हैं, अभिषेक यादव सर है, मतलब सारे टॉप एजुकेटर मिल करके आपकी जो है इस बैच कोर्स में आपको पढ़ाने वाले हैं, ठीक है। तो आपको करना कुछ नहीं है, यदि आप बेहतर तैयारी करना चाहते हैं, आपने फॉर्म अप्लाई कर दिया नेवी का, तो फटाफट अपने आपको अनअकैडमी पर इनरोल करो, प्लस कोर्सेज बाय करो और जाकर के ये Lakshya Navy नाम का कंप्लीट बैच कोर्स ये ज्वाइन कर लो आप, ठीक है। और साथ में यहाँ पे एक चीज़ और ध्यान दीजिए, पाँच मई से, कब से? पाँच मई से ये एक और नया बैच कोर्स शुरू हुआ है, कंप्लीट बैच कोर्स है, आप देख सकते हैं Manzil Navy नाम का, ठीक है। मंजिल, Manzil Navy 2021 से ये अनअकैडमी पर है। तो यदि आप सच में बेहतर तैयारी करना चाहते हो नेवी की अभी से जो है, तो आप देख सकते हैं इस बैच कोर्स में भी जो है आपके रामस्वरूप ज्ञानी सर हैं, चित्रा मैम है, धर्मदेव मिश्रा सर हैं, मयंक सर हैं, तो मतलब आपकी जो तैयारी है ना वो अलग ही लेवल की हो जाने वाली है। तो फटाफट अपने आपको अनअकैडमी पर इनरोल करो, प्लस कोर्सेज बाय करो और जाकर के Manzil Navy नाम का कंप्लीट बैच कोर्स ज्वाइन कर लो। आपको करना कुछ नहीं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको अनअकैडमी ऐप का लिंक मिल जाएगा, फटाफट जाकर के उसे अपने फोन में इंस्टॉल करो। इंस्टॉल करने के बाद अपने आपको उस पर रजिस्टर करो। रजिस्ट्रेशन के दौरान यदि Referral Code मांगता है तो आप Standup Classes जरूर यूज कर लेना, क्योंकि इन टॉप एजुकेटर की स्पेशल क्लासेस भी चलती हैं जो फ्री होती हैं, ठीक है। तो जब आप ये Referral Code यूज कर लोगे Standup Classes, तो वो सारी स्पेशल क्लासेस आप बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट देख पाओगे। और साथ में जब कभी भी आप ये प्लस कोर्सेज बाई करते हो, ठीक है, बैच, बैचेज खरीदने के लिए, कंप्लीट बैचेज जो है खरीदने के लिए, तो आप पे आपको जो है इस पर एक्स्ट्रा दस परसेंट का डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो करना कुछ नहीं है, फटाफट जाकर के अपने आप को अनअकैडमी पे इनरोल करो और अपनी तैयारी बेहतर करना शुरू कर दो। तो चलिए क्लास की तरफ चलते हैं। सो हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों ये आपको भी पता है कि आज है लास्ट डेट, यानी पाँच मई है आज, ठीक है। तो S S R double A का फॉर्म भरने का आज लास्ट डेट है। तो काफ़ी लोगों ने फॉर्म भर दिया और काफ़ी लोगों ने अभी नहीं भरा है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है, सबसे पहले तो आप फॉर्म अप्लाई कर लो। और दूसरी चीज़ देखिएगा, यहाँ पे जो चीज़ मैं आपको बताने जा रहा हूँ ये सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनिएगा। काफ़ी कैंडिडेट का ये शिकायत है कि सर जब मैं फॉर्म अप्लाई कर रहा था तो वहाँ पे जो आपका डोमिसाइल है या फिर जो सर्टिफिकेट वगैरह आपके मार्कशीट वगैरह है वो अपडेट का ऑप्शन नहीं आ रहा था, ठीक है। तो इसलिए जो मेरा डोमिसाइल है वो 2017-18 का बना हुआ था और आपको भी पता है कि तीन साल के लिए वैलिड होता है, तो मैं अपडेट नहीं कर पाया और फॉर्म सबमिट हो गया। तो क्या मेरा फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा या फिर अब क्या करना है? तो ध्यान से सुनिएगा, ऐसा जिन भी कैंडिडेट के साथ में हुआ है उनके लिए मैं सबसे पहले तो उन लोगों को बता दूं जो अप्लाई करने वाले हैं, ठीक है। जो अभी अप्लाई नहीं किए हैं वो ध्यान से सुनिएगा। आपको सबसे पहले फॉर्म अप्लाई करने से पहले अपने यूजर प्रोफाइल में जाना है, ठीक है। अपने यूजर प्रोफाइल में सारे डेटा चेक कर लीजिए, यदि कुछ नया कुछ चेंज हुआ हो तो उसको वहां से सबसे पहले आपको अपडेट करना पड़ेगा। तो डोमिसाइल यदि आपने नया बनवाया है, ठीक है, तीन साल पूरे हो चुके हैं पुराने डोमिसाइल को, क्योंकि काफ़ी जो है लगभग एक डेढ़ साल बाद वैकेंसी आई है, आपको भी पता है। तो आप सबसे पहले वहां से अपना डोमिसाइल अपडेट कर लीजिए, उसके बाद तब आकर के आप जो है यहाँ पे, अ, करंट अपॉर्चुनिटी से ये देख करके यहाँ से ये फॉर्म जो है आप अप्लाई करिए, ठीक है। अब बात कर लेते हैं कि जिन लोगों ने अप्लाई कर दिया उनको क्या करना है, ठीक है। मतलब जिन लोगों ने अपडेट नहीं किया अपना डोमिसाइल और उन लोगों ने फॉर्म अप्लाई कर दिया, डोमिसाइल हो गया या फिर आपका कास्ट हो गया, जिन लोगों ने अपडेट नहीं किया है उनके लिए क्या करना है, तो जब आपने फॉर्म सबमिट कर दिया उसके बावजूद आपको करना क्या है, यदि आपने नया डोमिसाइल बनवाया है तो आप फिर से एक बार अपने डैशबोर्ड पे लॉगिन करेंगे, यूजर प्रोफाइल में आएंगे और एक बार फिर से अपना जो डोमिसाइल है उसको नया वाला अपडेट करेंगे, वहाँ पे अपलोड करेंगे, पुराना वाला रिमूव करके, ठीक है। ध्यान से सुनिएगा, यूजर प्रोफाइल में जाएंगे और पुराना वाला जो आपका डोमिसाइल है उसको हटा देंगे, उसके जगह पे एक अपना नया वाला जो है डोमिसाइल आप अपलोड करेंगे। अब जो है बात कर लेते हैं हम लोग जो है जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, आज लास्ट डेट है और कितने कैंडिडेट ने फॉर्म भर रखा है। आपको भी पता है कि डबल ए में जो है टोटल 500 वैकेंसीज हैं और एसएसआर में 2000, और उसके लिए इन लोगों ने कहा कि सिर्फ हम 10,000 कैंडिडेट को बुलाएंगे, ऑफलाइन एग्जाम करवाएंगे, ठीक है। लेकिन भाई साहब यहाँ पे एक चीज़ देखो, बेहद अमेजिंग चीज़ है, जब जब ऑफलाइन एग्जाम होता था उस समय इतने फॉर्म कभी नहीं आते थे, ठीक है। ऑनलाइन में बशर्ते इससे अधिक फॉर्म आते थे, चार चार पाँच पाँच लाख तक जो है फॉर्म गए हुए हैं। लेकिन जब जब ऑफलाइन एग्जाम होता था उस समय इतने फॉर्म कभी नहीं आते थे और इस बार आप देख सकते हो कितने लग नियर अबाउट जो है साढ़े तीन लाख फॉर्म आ चुके हैं। और हो सकता है कि आज के डेट में जो है ये साढ़े तीन लाख से जो है चार लाख भी हो जाए। चार लाख होना तो मुश्किल है, लेकिन नियर अबाउट थ्री सेवेंटी के या फिर जो है आपका थ्री एट्टी के जरूर हो जाएगा। तो अब ये लोग जो है, आप एक बात बताओ, इतने लोग एलिजिबल हैं तो ये लोग सिर्फ दस हज़ार को कैसे बुला सकते हैं भाई? तो एक बार नेवी एक बार फिर से जो है इस पर विचार जरूर करेगी कि ऑनलाइन एग्जाम कराया जाए और सबको मौका दिया जाए जो है एग्जाम देने के लिए। या फिर ये नेवी की एक चाल भी हो सकती है कि ऑफलाइन एग्जाम के लिए जो है सबसे पहले फॉर्म मांगा जाए और बाद में ऑनलाइन करा लिया जाए ताकि कम बच्चे जो है फॉर्म अप्लाई करें, कंपटीशन कम रहे। तो अब यहाँ पे एक चीज़ देखो भाई, अगर अभी तक आपने फॉर्म नहीं अप्लाई किया तो आप सभी से मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि सभी लोग फॉर्म अप्लाई कर दो, ठीक है, क्योंकि कुछ भी नहीं कहा जा सकता है। मतलब ये जो है देखिए जो सेवेंटी परसेंट चांस है ना वो ऑनलाइन एग्जाम का है और बाकी थर्टी परसेंट चांस आपका ऑफलाइन एग्जाम का है। ये करंट फॉर्म को देखते हुए जितने फॉर्म अप्लाई हुए हैं तीन लाख सैंतालीस सैंतालीस हज़ार तीन सौ इक्कीस फॉर्म अभी तक अप्लाई हुए हैं। तो फाइनली यही एक बड़ा अपडेट था जो आप सभी को बताना था। तो वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में इस वीडियो को अपने दोस्तों तक भी शेयर कर दीजिए ताकि वो भी जो है ये अपडेट देख सकें और अपने डोमिसाइल को अपडेट कर सकें। और साथ में यदि फॉर्म नहीं अप्लाई किए हैं तो फॉर्म अप्लाई कर लें। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।